नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अजीत कुमार पटना बिहार में प्रैक्टिस करता हूँ। यदि कब्ज, गैस, बवासीर, शुगर, ब्लड प्रेशर, गठिया, सटिका और साइनस, लीवर से संबंधित बीमारियाँ, पेट से संबंधित बीमारियाँ, चर्म रोग से संबंधित बीमारियाँ जैसे दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा, सोराइसिस एवं गुप्त रोग से संबंधित बीमारियों से यदि परेशान है, इस वीडियो को अंत तक देखिए। इस वीडियो में हिंदी के आसान से आसान शब्दों में बीमारियों का कारण, लक्षण, घरेलू उपचार, घरेलू नुस्खा बताया गया है, ताकि अपना खुद का बीमारियों का इलाज खुद से घर पे कर सके। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। आप हमसे इलाज करवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर कॉल या एसएमएस कर सकते हैं। इलाज से पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। यह रजिस्ट्रेशन फीस आपका ग्यारह माह तक वैलिड होगा। रजिस्ट्रेशन फीस की राशि वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। उसके बाद आप सीधा कॉल या एसएमएस कर सकते हैं। हम आपकी समस्या का समाधान घरेलू उपचार, घरेलू नुस्खा, आयुर्वेदिक एवं यूनानी औषधियों के द्वारा करने का प्रयास करेंगे। आज हम बात करेंगे मस्कुलर डिस्ट्रॉफी पे। ये एक समस्या है, ये एक बीमारी है, आजकल के कुछ ऐसे मरीजों में देखने को मिला है और मेरा इस पे कोई विशेष अनुभव नहीं है, ज़्यादा पेशेंट हमने नहीं देखा है, इसलिए ज़्यादा विस्तार से बताना मेरे लिए काफ़ी मुश्किल है। लेकिन जहाँ तक हमने देखा है और जो पेशेंट पे हमने आजमाया है, जिससे रिजल्ट मिला है लोगों को, उसके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी आपको देने का प्रयास करेंगे। यदि ऐसे समस्या से आप परेशान हैं तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं या आप, या आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, इसमें जो औषधि हम आपको बताने जा रहे हैं, पूरे वीडियो को अंत तक देखिएगा। इसमें बहुत सारे चीज़ आपको बताना है जो कि नहीं लिखा हुआ है। देखने के बाद ही आप यदि प्रयोग करना होगा तो डॉक्टरों की सलाह से आप ले सकते हैं। <clears throat> देखिए, हम मस्कुलर डिस्ट्रॉफी का जब भी पेशेंट देखा हमने, उसमें कुछ लक्षण देखने को मिला कि मसल्स में हमेशा दर्द रहता था, मोमेंट नहीं था मसल्स में, अकड़न ज़्यादा था, मतलब मुड़ मतलब कि ये जो हमारा मोमेंट है ये सब थोड़ा सा उसमें नहीं था, बहुत कम। हम लोग जितना मोमेंट कर रहे हैं, जिस तरीके से हम लोग फ्री हैं, उस तरीके से उस पेशेंट में हमको देखने को नहीं मिला। देखिए, हमने काफ़ी पेशेंट इस पे नहीं देखा, इसलिए हमारा अनुभव कम है। बहुत सारे वैद्य देखे हैं, हो सकता है उनका अनुभव ज़्यादा है। इसलिए हमने अढ़ाई साल हो गया अब सिर्फ किडनी स्टोन एवं गॉल ब्लाडर स्टोन पे हमने प्रयास प्रैक्टिस किया है। कई सारे पेशेंट जो पित्ताशय की पथरी था उन्हें भी निकाला और किडनी स्टोन का तो कहना ही नहीं।
किडनी स्टोन या गॉल ब्लैडर स्टोन पर जितना मेरा अनुभव है उतना अनुभव मेरे किसी भी बीमारी पे नहीं है। ऐसे पकड़ मेरा सभी बीमारियों पे है, लेकिन काफ़ी समय, लंबे समय से यदि हम 10% अदर बीमारियों का देखते हैं तो उसमें 50% किडनी स्टोन और गॉल ब्लैडर स्टोन का देखते हैं, और काफ़ी अनुभव मिला मुझे। इसीलिए यदि कोई भाई देख रहे हैं जिनको किडनी स्टोन है या गॉल ब्लैडर स्टोन है, तो जो स्क्रीन पे नंबर चल रहा है उस पर आप संपर्क कर सकते हैं। ध्यान रहे कि गॉल ब्लैडर स्टोन वाले मरीज आप हमसे संपर्क जरूर करें, इसलिए कि कुछ ऐसे स्टोन होते हैं जिसको आसानी से निकाला जा सकता है, कम से कम 60 से 65%। हम ये भी बात नहीं कह रहे हैं कि 100% लोगों को निकाला, लेकिन 60% लोग जो आज 100% के साथ मिलकर ऑपरेशन करा रहे हैं, कम से कम 60% लोगों का भी तो जान बच सकता है, गॉल ब्लैडर बच सकता है। इसलिए इस बात, यदि कोई भी आपके रिश्तेदार दोस्त यार में है जिनको पित्त के थैली में पथरी है, वो हमसे संपर्क करें। ध्यान रखिएगा, यदि किडनी स्टोन में है, किडनी में स्टोन है, तो बहुत सारे नुस्खे दिए हैं, आपको हमारे यहाँ संपर्क करने की आवश्यकता भी नहीं है। और ऐसे ऐसे नुस्खे दिए हैं जो अपने पेशेंट पे हम करवाते हैं, आप वहाँ से देख कर कर सकते हैं। गॉल ब्लैडर स्टोन के लिए भी बहुत सारे नुस्खे दिए हैं, लेकिन गॉल ब्लैडर स्टोन में वैसे डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है जो उस पर काम कर रहे हैं, इसीलिए गॉल ब्लैडर स्टोन वाले ही संपर्क कर सकते हैं। किडनी स्टोन वाले भी कर सकते हैं, लेकिन प्रयास कीजिए कि न करें, जो नुस्खा बताए हैं उसको आप देख करके करें। इसलिए इस पर मेरा ज़्यादा अनुभव विशेष नहीं रहा है। तो अभी जो हम बता रहे हैं, यदि आप इसको करते हैं तो आपको राहत तो मिलेगा ही मिलेगा। आज के हम उस पेशेंट में देखा, करवाने के बाद बहुत मतलब सुधार हुआ। फिर बीच में वो लोग दवा बंद कर दिए किसी वजह से, फिर हमसे मिले नहीं। लेकिन ऐसे कई करीब 4-5 पेशेंट हमने देखा है, जिसमें से 2 पेशेंट को तो हमने काफ़ी ज़्यादा आराम मिलाया। इसीलिए आप भी करेंगे और आपको भी समस्या से छुटकारा मिलेगा। ये जो फर्स्ट में हमने लिखा है सवा लीटर गुनगुना पानी, इस पानी को आपको सुबह खाली पेट में घूट घूट करके लेना है। खाना खाने से पहले, जब आप शौचालय जाते हैं, शौचालय से पहले लें तो बहुत अच्छा रहेगा, या तो आने के बाद भी ले सकते हैं। ध्यान रहे ब्रश करके और खाना खा करके नहीं लेना है। पहला काम तो आपको पर डे करना है। बच्चे हैं तो साढ़े सात सौ एम एल, ये बड़ों के लिए बता रहे सवा लीटर। और औषधि की बात कर ले तो कांगवीर रस जो है आपको कितना लेना है, त्रयोदशांग गुग्गल, चंद्र प्रभावटी, आप इसको नॉर्मल ना समझे, ये बहुत अच्छा मेडिसिन है, इसके लिए बहुत कारगर। अब कितनी मात्रा में लेना है आपको देख लीजिए, 1 2 2, ये वटी, वटी मतलब गोली, पाँच बटी हो गया। इस पाँच बटी को खाना खाने से एक घंटा बाद गुनगुने पानी से आपको लेना है। आप इसको कितना दिन लेना है, लगातार आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले आप एक महीना लीजिए, देखिए क्या सुधार हुआ, उसके बाद फिर कंटिन्यू कीजिए। तो दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और इस पर हम दो तीन वीडियो देने जा रहे हैं, इससे भी एक एडवांस हमने पेशेंट को करवाया है, तो नुस्खा है ये, तो औषधि के बारे में बताया। ध्यान रखिएगा, वीडियो को डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़िए। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में वीडियो में जो बात बताई होती है उससे एडवांस तरीके से डिस्क्रिप्शन में लिखा होता है, और जो औषधि आपको नहीं मिल रहा है उस औषधि का लिंक भी दिया होता है ताकि आप ऑनलाइन मंगवा सकते हैं।